देखिए एक स्टेटिस्टिक्स का क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है? For a group of 100 candidate the mean and standard deviation of score were found to be 40 and 15। यानी पहले मीन जो है वो एक 40 है और standard deviation जो है वो 15 है respectively. Later on is found that the score 25 and 35, 25 and 35 were misread as 52 and 53। यानी एक्चुअल में 25 और 35 लिखना था, पर गलती से इसका रिवर्स रीड कर लिया किसी ने, मतलब 52 और 53 रीड कर लिया। Then the corrected mean and standard deviation corresponding to the corrected figure. सबसे पहले याद रखिए कि आपको पूरा क्वेश्चन सॉल्व नहीं करना है, standard deviation के करेक्टेड निकालने में टाइम लगता है, तो हम इसमें लॉजिकल तरीके से सोचें कि जब भी कभी मिसरीडिंग हुई हो तो जो आपने मिसरीड किया है और जो आपका करेक्टेड है उन दोनों का नेट डिफरेंस क्या है। अगर नेट डिफरेंस पॉजिटिव है तो मीन पुराने मीन से बढ़ जाएगा और नेट डिफरेंस निगेटिव है तो मीन पुराने मीन से कम हो जाएगा। तो जैसे सबसे पहले अगर मैं आपसे बोलूं कि इसको ऐड करो तो करेक्टेड था 60 और जो डल गया वो कितना था 105। तो यानी अगर नेट रिजल्ट देखें हम तो नेट रिजल्ट हुआ 105 माइनस ऑफ, मतलब 60 करेक्टेड 60 था माइनस 105, मिसरीड वाला बाद में लिखते हैं तो माइनस 45। इसका मतलब ये हुआ कि निगेटिव आ रहा नेट डिफरेंस, तो 40 से कम पहले तो मीन देखिए, तो जैसे ये 40 से बड़ा ये नहीं होगा, अब बाकी 40 से छोटे हैं। वो भी तरीका बड़ा सिंपल है कि न्यू मीन जब भी निकालना है तो ओल्ड मीन माइनस नेट, ठीक, माइ आप बल्कि प्लस भी बोल सकते हो, plus net upon number of term. तो ओल्ड मीन था 40, नेट निगेटिव आए तो निगेटिव लीजिए, पॉजिटिव आए तो पॉजिटिव लीजिए, बाय नंबर ऑफ टर्म थे 100, तो 40 माइनस 0.45, 0.45 माइनस किया तो 39.55, देखो 39.55 एक ही में है, राइट। तो 39.55 इज अ राइट आंसर। अब आपको standard deviation चेक करने की जरूरत ही नहीं है, यानी यही बस इसी अप्रोच को मैं बोलता हूं लॉजिकल अप्रोच। जितने लोगों की ये लॉजिकल अप्रोच होगी समझ लो उसको कभी प्रॉब्लम नहीं आ सकती।